नमस्कार साथियों, The DigniTy के यूट्यूब चैनल पर मैं आशुतोष आप सभी का स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई में लगे होंगे। दोस्तों, अभी वर्तमान में रेलवे को लेकर बहुत ज़्यादा नकारात्मकता का आपका जो है वो माहौल बना हुआ है और उस नकारात्मकता में एक आपकी पॉजिटिविटी या सकारात्मकता अभी आपका जो है एक नोटिफिकेशन अगर कहा जाए, एक नोटिस अगर कहा जाए तो उससे आई है। हालांकि ये नोटिस जो है वो 10 अक्टूबर की रिलीज हुई थी, लेकिन क्या वो नोटिस उसमें जो डॉक्यूमेंट में जो भी आपका पॉइंट लिखे हुए थे क्या वो सही है या गलत, उसको चेक करने में समय लगा। लेकिन अब समझ में आया कि हाँ भाई, वो पूरी तरह से सटीक इंफॉर्मेशन है। बस वो एक प्रकार से अगर देखा जाए तो पूरी तरह से आपका ऑफिशियल नहीं थी, वो एक प्रकार से आपका रिजर्व पोस्ट थी, मतलब उसे पब्लिक के लिए इशू नहीं करना था, बट वो किसी तरह से लीक हो गई और आपका जो है वो जो क्रेडेंशियल इंफॉर्मेशन थी वो अब बाहर आ गई है। आप सभी के लिए वो लीक हुई या नहीं हुई, आप सभी के लिए सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट ये है कि अभी तक जो 2018 के बाद आरपीएफ के अंतर्गत, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के अंतर्गत जो एसआई और कांस्टेबल के पद अभी तक नहीं आए थे, अब वो आपके सामने बहुत जल्द देखने को मिलेंगे। उससे ही संबंधित वो इंफॉर्मेशन आपका जो है मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और कोशिश करिएगा, यदि आप पहली बार चैनल पर उपस्थित हुए हैं तो आपका सब्सक्रिप्शन जो है या आप एक सब्सक्राइब बटन अगर दबा देंगे तो वो हमारे लिए, हमारे सपोर्ट के लिए बहुत ज्यादा आवश्यक होगा। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अगर हम बात करें दोस्तों रेलवे की, तो आपको भी पता है कि रेलवे के अंतर्गत 2018 के बाद से चाहे वो आपके टेक्निकल वैकेंसी हो एएलपी की, या आपका प्रोटेक्शन फोर्स की हो आरपीएफ की, या नॉन टेक वाली आपकी जो पोस्ट हो, उनकी संख्या बहुत कम रही है या कहा जाए तो ना के बराबर देखने को मिली। ठीक है, एएलपी की वैकेंसी तो 2018 के बाद से आई नहीं है और आपका रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की भी वैकेंसी 2018 के बाद नहीं आई। अब आपका एक नया नोटिस, आपका एक सर्कुलेशन जो है वो आपका रेलवे मिनिस्ट्री के द्वारा जो है वो जारी किया गया है और ये 10 तारीख का है। लेकिन वहां पर देखिए आप खुद देख सकते हैं ऊपर लिखा है कॉन्फिडेंशियल, मतलब ये पब्लिक के लिए नहीं था, बट किसी तरह से एनी how आपका जो है ये लीक हो गया। बट ये सत्य है, एकदम प्रूफ है आपका कि हाँ ये इंफॉर्मेशन जो है ये जनता के लिए तो नहीं थी, लेकिन ऐसा होने वाला है। अब इसमें लिखा क्या है वो हम देख लेते हैं। भारत सरकार द्वारा आपका जो है इसे इश्यू किया गया है और डेट जो है वो 10 अक्टूबर आपका जो है 2023 की है और इसमें ऑर्डर में दिया गया है constitution of committee regarding modification in directive 43। Directive 43 का मतलब जो रेलवे के अंतर्गत जो वैकेंसीज कंडक्ट कराता है उन सब के लिए जो नॉर्म्स हैं वो है आपका डायरेक्टिव 43। मतलब जो वैकेंसीज होंगी, कैसे होंगे, कितने टीयर्स होंगे, कितने आपके जो है, कितने आपके जैसे सीबीटी होगा या डायरेक्ट आपका जो ऑफलाइन है वो टेस्ट होगा, पीएसटी और फिजिकल आपका जो है वो कैसे होगा, वो सारे जो आपके नॉर्म्स हैं वो यहाँ पर लिखे होते हैं। अब यहाँ लिखा हुआ है Approach above, it is apprised that the recruitment process for the post of Sub-Inspector Executive and Constable Executive is to be initiated. इसका मतलब जो लगभग 9000 पदों की आपकी जो चर्चाएँ चल रही थी बाजार में कि एसआई के और आपका जो है कांस्टेबल के 9000 लगभग पद आएँगे, तो उसे इनिशिएट करना है, वो यहाँ पर लिखा हुआ है। The last recruitment was conducted in 2018 in terms of RPF Directive 43 by RPF itself. 2018 तक अगर देखा जाए तो होता यह था कि आरपीएफ जो है वो अपनी इन वैकेंसियों को पूरी तरह से स्वयं से कंडक्ट कराता था, पेपर भी स्वयं से लेता था, फिजिकल भी स्वयं कंडक्ट कराता, मतलब एक प्रकार से अगर आप देखेंगे तो पूरी तरह से आपका जो है रेलवे के द्वारा ही पूरा आपका कार्यक्रम या आरपीएफ के द्वारा जो है वो पूरा कार्यक्रम संपन्न कराया जाता था। बट अब थोड़ा चेंजेस होगा। अब चेंजेस ये होगा, however in the existing scenario RRB is being endowed with the responsibility of completing the first phase of recruitment, which included calling for applications, screening, hiring agencies, conducting CBT. ठीक है, अब इसमें कहा गया है कि अब थोड़ा सा प्रोसेस को हम बदलेंगे। अब प्रोसेस ये होगा कि अभी तक जो आरपीएफ काम करता था उसमें से जो पहला फेज है, पहला फेज मतलब एप्लीकेशन इशू करना, मतलब कब फॉर्म भरे जाएँगे, कब क्लोज होंगे, उसके बाद स्क्रीनिंग मतलब वेरिफिकेशन करना बच्चों का जब बच्चा पेपर देने जाएगा, उसके बाद पेपर कंडक्ट कराना as a mode of CBT या कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, है ना। तो ये आपका काम कौन करेगा, ये आपका RRB करेगा, जो अभी तक कौन करता था, आरपीएफ करता, ठीक है। उसके बाद का जो फेज है, अगर हम कहें डायरेक्टली अगर फिजिकल की बात करें तो फिजिकल वाला जो पोर्शन है वो आरपीएफ के द्वारा ही कंडक्ट कराया जाएगा, लेकिन उससे पहले वाला जो फेज है अब वो RRB के द्वारा कंप्लीट कराया जाएगा। वो यहां लिखा है applications, screening, hiring agency and conducting CBT, ठीक है। और इसी के आगे लिखा हुआ है second phase would be completed by RPF itself. Second phase मतलब आप समझते हो कि एक ही पेपर होता है, ऐसा तो है नहीं कि दो पेपर होते हैं, है ना, एक ही पेपर होगा आपका सीबीटी के रूप में होगा, और उसके बाद आपका जो सेकंड फेज है आपका फिजिकल वाला है, मेडिकल वाला है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाला है, वो आरपीएफ के द्वारा कराया जाएगा। अब इसके लिए ये जो आपका नया नोटिस इशू हुआ है, जो नया ऑर्डर इशू हुआ है, इसके लिए एक कमेटी बनाई गई है। कमेटी में तीन लोग रखे गए हैं दोस्तों। आपका ये श्री परम, परमशिव पहले व्यक्ति हैं, दूसरे श्री सुमत आपका जो सुमाती सांडिल्य सेकंड पर्सन है, और श्री के अशरफ ये थर्ड पर्सन। इन तीनों की एक कमेटी बनाई गई है जिसमें चेयरमैन आपका जो है परमशिव जो है इन्हें बनाया गया है। और यहां पर लिखा है since first stage of recruitment is to be conducted by RRB, whereas second phase involving PT, PMT, medical and DV is to be done by RPF.
जो मैंने अभी आपको बात बताई वो क्लियरली यहां पर लिखी है। Hence committee may like to see this term of reference for making necessary modification. तो हम एक प्रकार से आपको ये एक ढांचा बता रहे हैं कि हमें इस तरह से कार्य करना है। अब ये जो कमेटी बनाई गई है वो कमेटी अपनी रिकमेंडेशंस भेजेगी कि हाँ कैसे कैसे परिवर्तन हो सकता है, किस प्रकार से चेंजेस हो सकते हैं, कैसे कैसे कार्य आगे बढ़ेगा। और यहां पर यह भी लिखा है कि ये जो कमेटी है is requested to kindly complete the exercise at the earliest and submit modified draft directive 43 by 16/10/2023। ठीक है, यहां सीधे सीधे लिखा है कि आपको जो भी मॉडिफिकेशन करना है, आपको जो भी सजेशंस देने हैं इस कमेटी को, वो आपका जो है 16 अक्टूबर से पहले पहले प्रयास करेगी कि 16 अक्टूबर से पहले पहले वो अपनी रिपोर्ट सबमिट कर दे। तो अगर आपका ये जो डेट दी गई है उस डेट के अनुसार अगर कमेटी अपनी रिपोर्ट सबमिट कर देती है तो हम ये कयास लगा सकते हैं, हम ये उम्मीद लगा सकते हैं कि नवंबर तक लगभग लगभग आपके सामने आरपीएफ की वैकेंसी का जो 9000 पदों का आंकड़ा था वो आपको देखने को मिल सकता है। और आपको भी पता है कि रेलवे के अंतर्गत, आरपीएफ के अंतर्गत जीएस का पोर्शन ज्यादा होता है, तो अब आपके सामने वैकेंसी आने वाली है। अब बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी होंगे कि सर आप हमें नोटिफिकेशन का बताओ कि वो आया है या नहीं। बच्चे 2018 के बाद इस तरह का ऑर्डर इशू होना ये नोटिफिकेशन से कम नहीं है। अगर आपको डूब रहे हो और डूबते हुए अगर इस तरह का तिनका आपको दिख जाता है तो ये आपके लिए सहारे से ज्यादा है। और इसीलिए मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप आरपीएफ के अंतर्गत आपका जो है एसआई या कांस्टेबल बनने का सपना देख रहे थे लेकिन 2018 तक पूरा नहीं हुआ, तो अब आपका सही समय है, अब आप अपनी तैयारी में लग जाएं। नवंबर की पहली वीक वीक तक आपके सामने नोटिफिकेशन ओपन होगा, आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा अकॉर्डिंग टू इस ऑर्डर, है ना। इस ऑर्डर के अनुसार हम इस आकलन पर पहुंच सकते हैं कि नवंबर की पहली वीक तक आपके सामने जो है नोटिफिकेशन ऑफिशियली आ जाएगा। उसके बाद भी अगर आप किसी समस्या को फेस करते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं, हमारी टेक्निकल टीम द्वारा आपको एक उचित समाधान प्रदान किया जाएगा। उम्मीद करता हूं कि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और बेल आइकन जो है उसे प्रेस कर दिया होगा। अगली वीडियो में मिलेंगे, धन्यवाद।